नमस्कार, मैं हूं Dr nitesh raj। आज हम बात करेंगे rabies बीमारी के बारे में। Rabies जो है आप बहुत बार सुने होंगे कि जो कुत्ता काटने से होता है, हालांकि और भी जानवर से होता है, जो rabid animal होता है उससे भी rabies होता है। तो इस वीडियो में हम कुछ बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो rabies के बारे में जानना ही चाहिए उसको हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहला और फोरमोस्ट पॉइंट कि rabies जो होता है बीमारी, इसका केस फैटेलिटी रेट बोले या मोर्टेलिटी रेट हंड्रेड परसेंट है, मतलब हंड्रेड परसेंट डेथ जो है होना ही है अगर ये बीमारी प्रोग्रेस कर गया तो। नेक्स्ट जो होता है कि rabies जो होता है किस किस जानवर के काटने से होता है, तो मैंने यहाँ लिस्ट दिया, आप देख ले। कुत्ता तो सबको मालूम है कि कुत्ते बिल्ली से होता है, और भी एनिमल्स हैं जो आप जान लें कि इनसे होता है। किससे नहीं होता है ये भी जानना जरूरी है, क्योंकि बहुत लोग डर के मारे अनवांटेड जो है ये वैक्सीन जो है ले लेते हैं और वैक्सीन में खर्च भी अच्छा खासा आता है, तीन सौ चार सौ रुपये का ये वैक्सीन आता है। हालांकि गवर्नमेंट सेंटर पे ये फ्री में मिलता है आपको। तो इसमें एनिमल जो होता है जैसे कि रोडेंट्स है, रोडेंट्स मतलब कि हो गया चूहा हो गया या जो मोल्स बोलते हैं, ये सबसे नहीं होता है, यूजुअली इंडिया में नहीं देखा गया है। अगर ये जंगली होता है तो इससे हो सकता है। दूसरा ये आता है कि स्क्विरल्स जो होता है, जो हम गिलहरी बोलते हैं, उससे भी ये नहीं होता। नेक्स्ट है कि अगर कुत्ता या बिल्ली या जो भी हो जो rabies कर सकता है, वो अगर एनिमल आपको बाइट करता है तो क्या करना चाहिए। सबसे फोरमोस्ट काम आपको जो करना चाहिए वो है कि सोप से, साबुन और पानी से अच्छे से धोना है। और याद रखिएगा इस बात को, पंद्रह मिनट तक जो है टैप वाटर खोल के रनिंग टैप वाटर के नीचे इसको धोना है, साबुन से और पानी से कंटिन्यूअसली पंद्रह मिनट तक धोना है। इस बात को जरूर याद रखिएगा। इसलिए मैं बोल रहा हूं क्योंकि देखा गया है कि अगर वो जो भी rabies करने वाला एनिमल है, अगर आपको उसने बाइट किया और उसने वहां पे वायरस अगर छोड़ा तो देखा जाता है कि पचास परसेंट तक लोड कम हो जाता है अगर आप पंद्रह मिनट तक साबुन और पानी से आप धो रहे हैं और रनिंग टैप वाटर ओपन करके जो है कंटिन्यूअसली इसको आप इरिगेट कर रहे हैं तो, तो इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। दूसरा चीज कि अगर आप लेट भी आते हैं, मान लीजिए कि आपको आज काट लिया और आप दो दिन बाद चार दिन बाद भी आते हैं और आपको ये चीजें नहीं पता है, अगर जैसे ही पता हो या डॉक्टर बोले उस समय भी आप कर लीजिए इसको, पंद्रह मिनट तक आप धोइए। ये नहीं सोचिएगा कि अब तो घाव पुराना हो गया है, तीन दिन हो गया या चार दिन हो गया या पांच दिन हो गया, उस समय भी आपको साबुन से लगा के और साथ में जो है रनिंग टैप में पंद्रह मिनट तक आपको धोना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और आपको मालूम है कि साबुन जो होता है वो वायरुसाइडल होता है, और आप कोविड के टाइम में भी यही कर रहे थे, आपको बोला जा रहा था सोप वाटर से धोने के लिए क्योंकि वो वायरुसाइडल होता है, वायरस को किल करता है। धोने के बाद में अगर आपको मलहम लगाना भी है तो आयोडीन कंटेनिंग मलहम लगाइए, क्योंकि आयोडीन का प्रॉपर्टी होता है, वायरुसाइडल प्रॉपर्टी होता है, वायरस किलिंग प्रॉपर्टी होता है। तो सबसे अच्छा क्रीम आपके पास बीटाडीन है जो कि पोविडोन आयोडीन होता है। या एक और काम कर सकते हैं, जो स्पिरिट होता है, जो होता हम लोग जो यूज करते हैं इंजेक्शन देने से पहले जो यूज करते हैं अल्कोहल, वो उसका भी वायरुसाइडल प्रॉपर्टी होता है, वो भी आप यूज कर सकते हैं।
नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि इसका जो वैक्सीन होता है, वैक्सीन बहुत सारे नाम से आता है, आप देख लेंगे कौन-कौन सा जो है इंडिया में यूजुअली दिया जाता है और किसको लाइसेंस दिया गया है कि ये वैक्सीन यूज होगा। एंटी रेबीज वैक्सीन बोलते हैं उसको, तो उसका नाम मैंने दिया है, आप उसको देख सकते हैं। तो हमेशा ये ध्यान दीजिएगा कि वैक्सीन जो है ऑलवेज अगर इंट्रामस्कुलर देना है तो अगर मसल के अंदर देना है तो डेल्टॉइड में ही दिया जाए। ये डेल्टॉइड एरिया है, यहीं पे दिया जाए, भूल के भी बटक में नहीं दीजिएगा। ज़्यादातर लोग बटक में देते हैं, बटक में बहुत ज़्यादा फैट होता है और आपके वैक्सीन का एफिशिएंसी पोटेंसी कम जाएगा, क्योंकि फैट के चलते जो है वो एब्जॉर्प्शन अंदर में शरीर में अच्छे से नहीं होगा, वहीं तक लोकल ही रह जाएगा और इसके चलते आपकी इम्यूनिटी डेवलप नहीं करेगी। अगर बच्चे को देना है तो डेल्टॉइड तो उनका डेवलप होता नहीं है, तो उसको देने के लिए एंटेरोलैटरल एस्पेक्ट ऑफ थाई में दीजिए, थाई में दिया जाता है एंटेरोलैटरल एस्पेक्ट। नेक्स्ट हम बात करेंगे कैटेगरी की, कि आपको जो जानवर ने काटा है वो किस कैटेगरी का वुंड हुआ है आपका, कैट वन, टू या थ्री। कैटेगरी वन में जो होता है वो आपका स्किन सब कुछ नॉर्मल है, मान लीजिए जानवर अपने जीभ से जो है आपको लिकिंग कर रहा है, चाट रहा है, या अगर आप जानवर को कुछ खिला रहे हैं, अपने पेट कुत्ते को कुछ खिला रहे हैं, तो ये सब कंडीशंस जो है नॉर्मल आता है, वो कैटेगरी वन में आता है। इसमें यूजुअली कुछ नहीं करना होता है, बस सिर्फ साबुन पानी से हाथ धोने के लिए बोला जाता है, वैक्सीन की जरूरत इसमें नहीं पड़ती है। नेक्स्ट होता है कैटेगरी टू। कैटेगरी टू में होता है कि स्किन में थोड़ा खरोच आया है या निबलिंग हुआ है। निबलिंग मतलब क्या होता है, प्यार से जो नहीं होता है कि आपको, आप जो पेट एनिमल होता है, कुत्ते दांत से जो है थोड़ा बहुत आपको काटते हैं तो वो निबलिंग बोलते हैं, या स्क्रैच आया है, खरोच आज जैसा आया है, तो ये कैटेगरी टू में आता है। इसमें भी आपको वही करना है, साबुन पानी से तो धोना ही है, साथ में एंटी रेबीज वैक्सीन इसमें दिया जाए। लास्ट है कि कैटेगरी थ्री, मतलब किसी भी तरह का जख्म हुआ है जिसमें ब्लड आया है, स्किन का ब्रीच हुआ है, बहुत ज़्यादा जो है लैसरेशन हुआ है, ज़्यादा मांस लेके काट लिया, वो, वो सारी चीज़ें जो है कैटेगरी थ्री में आती हैं। और कैटेगरी थ्री का जो भी वुंड होता है उसमें हम लोग क्या करते हैं कि सोप वाटर तो धोना ही है, एंटी रेबीज वैक्सीन भी देना है, रेबीज immunoglobulin देना पड़ता है, इसमें बना बनाया जो एंटीबॉडी होता है वो भी देना पड़ता है। और एक चीज़ की कैटेगरी थ्री में जो भी जंगली जानवर काटते हैं उसको हम कैटेगरी थ्री में डाल देते हैं। अब यही मैंने बात की कि सेकेंड कैटेगरी और थर्ड कैटेगरी में एंटी रेबीज वैक्सीन देते हैं और थर्ड में एंटी रेबीज वैक्सीन के अलावा immunoglobulin भी देते हैं। वैक्सीन में और immunoglobulin में क्या अंतर है? देखिए, एंटी रेबीज वैक्सीन जो भी आप रेबीपुर लेते हैं, अभयरब लेते हैं, जो भी आप लेते हैं, 300-400 के आसपास आता है। एक जो आता है उसका जो सिंगल डोज 300-400 के आसपास आता है। दूसरा होता है अगर immunoglobulin अगर हम लेंगे तो वो समझिए कि 3000 से लेके 7000 के बीच में आता है, मतलब वो बहुत महंगा होता है। पहला मैं सिंपल एक चीज बताया फर्स्ट।
सेकंड कि ये जो होगा हम वैक्सीन देंगे, वैक्सीन देने से हमारा शरीर इसके अगेंस्ट में सात से दस दिन में ये एंटीबॉडी बनाएगा, नेचुरल बनेगा। हम बाहर से एक चीज इंजेक्ट कर दिए और शरीर मेरा एंटीबॉडी बनाएगा। लेकिन अगर immunoglobulin जो हम दे रहे हैं, एंटी rabies immunoglobulin, उस कंडीशंस में जो है आपका बना बनाया एंटीबॉडी हम शरीर में दे रहे हैं। तो बना बनाया चीज देंगे तो महंगा तो आएगा ही, और इसमें शरीर का कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है, वो ऑलरेडी बना हुआ है। किस में बना हुआ है? एक्सपेरिमेंटल एनिमल्स, जैसे कि आपका घोड़े में जो है उससे बनाया जाता है, ह्यूमंस का भी आता है immunoglobulin, इसीलिए वो महंगा हो जाता है, वो बनी बनाई एंटीबॉडी है। और ये जो है आपका जो हम देते हैं हमारा शरीर खुद बनाता है। अब आप कहेंगे कि टाइप थ्री में मतलब कैटेगरी थ्री में क्यों दिया गया immunoglobulin? देखिए कैटेगरी थ्री जो है थोड़ा डेंजरस टाइप का वुंड होता है ना, उसमें काफी जख्म ज्यादा होता है, ब्लड निकला है, सब कुछ हुआ है। इसलिए हमको मालूम है कि अगर हम वैक्सीन देंगे, पहले तो साबुन से धो लेंगे, सब कुछ कर लेंगे, वैक्सीन अगर देंगे तो हमको सात से दस दिन लगेगा शरीर को एंटीबॉडी बनाने में। लेकिन सात से दस दिन के लिए हम क्या करेंगे, तो ये कवरेज भी हम दे देते हैं कैटेगरी थ्री में। किसके थ्रू? थ्रू एंटीबॉडी, बनी बनाई एंटीबॉडी immunoglobulin के थ्रू हम दे देते हैं इस कंडीशन। अब जो रिग होता है, रिग मतलब कि rabies immunoglobulin जो होता है वो उसी घाव में ही दिया जाता है जहां जो डीप आपका कटा है या लैसरेटेड इंजुरी हुआ है या जो बाइट किया है, बहुत ज़्यादा ब्लड आ रहा है, उसी घाव में ही दिया जाता है। ये मतलब चारों तरफ जो मार्जिन्स पे और अंदर में भी दिया जाता है, जो घाव के अंदर में भी दिया जाता है, ताकि जो वायरस है उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए ये दिया जाता है। और एक चीज याद रखेंगे कि जितना कम से कम हो, सूचर जो बोलते हैं कि सूचरिंग करना या जो हम बोलते हैं टांका लगाना, जितना कम से कम हो वो कीजिए, और बहुत टाइट नहीं किया जाता है, सूचर लूज रखा जाता है। डोज जो होता है रिग का, rabies immunoglobulin का, उसका मैंने दिया है। मैंने बोला था दो सोर्स, या तो ह्यूमन सोर्स का होगा या तो जो है हॉर्स से आता है, इक्वाइन बोलते हैं उसको। तो इसमें जो है डोज अगर ह्यूमन सोर्स से है तो ट्वेंटी जो है इंटरनेशनल यूनिट पर केजी होता है, और अगर हम बात करें इक्वाइन वाला तो फोर्टी इंटरनेशनल यूनिट पर केजी होता है। नेक्स्ट है कि आपको एनिमल बाइट हुआ है, ये कैटेगरी टू या थ्री हो सकता है। मान लीजिए कैटेगरी टू ही है, तो इस कंडीशंस में जो वैक्सीन दिया जाएगा, कैसे दिया जाएगा? तो वैक्सीन सरकारी सेंटर्स पे जो है, जितने भी गवर्नमेंट सेंटर्स हैं वहां उपलब्ध रहती है। ये तीन सौ चार सौ की मैंने बताया कि आती है। वैक्सीन का डोज जो होता है आपको कैसे लेना है, मेनली दो फॉलो किया जाता है इंडिया में, एक इंट्रामस्कुलर वाला डोज और एक है इंट्राडर्मल वाला डोज। इंट्रामस्कुलर वाला मेरे ख्याल से बहुत लोग जानते होंगे। तो जीरो तीन सात चौदह अट्ठाईस, जीरो को हम फर्स्ट डोज मानते हैं। फर्स्ट डोज याद रखिएगा, इसको आप नहीं भूलिएगा, यही प्रॉब्लम होता है। जीरो डोज मतलब आज दे दिए हम, इसको जीरो बोल रहे हैं। तो अगर हमको नेक्स्ट देना है, सपोज आज अगर बीस अप्रैल है तो इक्कीस बाईस तेईस, तेईस को हो जाएगा थ्री, मतलब third day, seventh day, fourteenth day और ट्वेंटी एट्थ डे।
नेक्स्ट होता है कि इंट्राडर्मल हम कब देते हैं, क्यों देते हैं। अगर इंट्रामस्कुलर हम पांच डोज दे ही रहे हैं तो फिर इंट्राडर्मल देने की जरूरत क्यों पड़ी। देखिए, इंट्रामस्कुलर डोज अगर पांच देते हैं तो ये काफ़ी महंगा आता है, आपको मालूम है 300-400 का पर इंजेक्शन, और अगर आदमी पांच इंजेक्शन लेगा तो 1500-2000 बहुत बड़ा रकम होता है, छोटा रकम नहीं होता। हो सकता है किसी किसी के लिए बहुत छोटा रकम हो, लेकिन 1500-2000 मायने रखता है। अब गवर्नमेंट ने क्या किया, या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, कि बहुत सारी रिसर्चेज हुई तो देखा गया, उस समय देखा गया, उस रिपोर्ट से निकल के आया कि इंट्राडर्मल अगर डोज दिया जाए, अब कैसे दिया जाए, तो इंट्राडर्मल जो डोज होता है, पहला दिन ध्यान रखिएगा दो दो दो, उसके बाद हो जाता है जीरो और फिर दो, मतलब जीरो वाला डोज जीरो तीन सात चौदह गायब हो गया और अट्ठाईस है। और सुनिएगा, जीरो मतलब पहला दिन जो डोज देंगे वो दो इंजेक्शन देंगे। दो दो इसलिए आ रहा है क्योंकि दो दो इंजेक्शन देना पड़ रहा है। दोनों जो है, मान लीजिए कि ये डेल्टॉइड में इधर भी और इधर भी, पहला दिन यहाँ दो दे दिए, फिर तीसरा दिन भी दो दे दिए, तो आप कहिएगा कि दो दो इंजेक्शन दिया जा रहा है, कोई आदमी क्यों लेगा। अब ये ध्यान दीजिए कि जो वायल बनता है ना, जो भी एंटी रेबीज वैक्सीन वाला वायल है, मैक्सिमम जो है वन एम एल का रहता है। उसको अगर मिलाएंगे डाइल्यूएंट के साथ तो वन एम एल है और वन एम एल को हम लोग सीधे इंट्रामस्कुलर दे देते हैं। अब यहाँ क्या है इंट्राडर्मल में कि वन एम एल नहीं दिया जाता है, point one M L, point one M L, मतलब point one, point one, point two M L में ही काम खत्म। फिर जो है पॉइंट एट एम एल आपका बच गया, तो ये बहुत किफ़ायती है। और मान लीजिए कि ऐसा सेंटर है जहां बहुत सारे कुत्ते जो काटने वाले मरीज आ रहे हैं, तो ये तो एक कॉस्ट सेविंग मेजर हो गया कि तीन चार लोग आए तो सब इस एक ही वायल से जो है, हालांकि सिरिंज अलग अलग यूज करेंगे, सब कुछ अलग, लेकिन एक ही वायल से मान लीजिए कि वन एम एल है, डाइल्यूट करके हमने बना दिया वन एम एल, जैसे कि एग्जांपल रेबीपुर तो वन एम एल का हो गया। वन एम एल अगर इंट्रामस्कुलर होता तो पूरा दे देते, लेकिन इंट्राडर्मल देना है तो उसका हम पॉइंट टू एम एल निकाल लेंगे, पॉइंट वन एम एल इसमें, पॉइंट वन एम एल इसमें। दूसरा कोई पेशेंट आया, फिर दूसरे सिरिंज से जो है पॉइंट टू एम एल निकालेंगे, उसको भी दे देंगे। तो ऐसे तो हम पांच आदमी को दे सकते हैं उससे। तो ये एक किफ़ायती तरीका है। या किसी को सेम डे जो है, मान लीजिए एक ही फैमिली मेंबर में सेम डे दो तीन आदमी को काट लिया, तो उस कंडीशंस में भी ये किया जा सकता है। फिर प्रॉब्लम यही है इंट्राडर्मल का कि आपको हर दिन जो है दो दो इंजेक्शन लगेगा। हाँ, बीच में जो है आपका चौदह वाला जो डोज है वो नहीं लगेगा। फिर भी टोटल अगर आपको इंजेक्शन की बात किया जाए, प्रिक कितने बार होगा, तो आठ बार आपको प्रिक किया जाएगा। और अगर इंट्रामस्कुलर की अगर हम बात करें तो पांच बार आपको प्रिक किया जाएगा। इंट्राडर्मल देने के लिए आपको एक्सपर्टाइज की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि सब लोग इंट्राडर्मल नहीं दे सकते हैं। इंट्राडर्मल देने का तरीका जो है पाँच से पंद्रह डिग्री का एंगल बना के आपको जो नीडल का होना चाहिए और उसको दिया जाएगा। और देने से, देने के समय एक ब्लेब बनना चाहिए, थोड़ा सा फूलना चाहिए वहाँ पे, तब हम बोलेंगे कि हाँ इंट्राडर्मल अच्छे से हुआ है।
नेक्स्ट पॉइंट कि अगर आप इंट्राडर्मल दे रहे हैं या इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन दे रहे हैं, इंट्राडर्मल में खासकर आपको मालूम ही है कि वहां थोड़ा फूल जाएगा, ऑलरेडी ब्लेब्स बन जाएगा, कभी भी आपको वहां पे प्रेस नहीं करना है, कुछ भी स्पिरिट अल्कोहल ये सब कुछ लगा के दबाना उबाना नहीं है। इंट्रामस्कुलर के केस में भी यही है कि इंजेक्शन अगर दे दिया गया है तो वहां जो है मसाज नहीं करना है और उसको बहुत कुछ भी चीज़ से लगा के अप्लाई नहीं करना है। ये दोनों के लिए ट्रू है, मतलब इंट्राडर्मल के लिए भी इंट्रामस्कुलर के लिए भी, कि do not apply anything, do not massage at all. अब इंट्राडर्मल जो इंजेक्शन देते हैं यूजुअली हम इंसुलिन सिरिंज से देते हैं और उसी से जो है हम लोग डोज कैलकुलेट कर लेते हैं कि कितना निकालना है और दोनों में इक्वल दे। यहीं पे मैं ये बोलूँगा कि अगर आपके पेट एनिमल को आपने जो है एंटी rabies वैक्सीन ऑलरेडी दिलवा दिया है अपने वेटनरी डॉक्टर से, बट आप डाउट में हैं कि इसका एंटीबॉडी बना होगा नहीं बना होगा, तो डाउट में नहीं रहिए, या तो आप एंटीबॉडी चेक करा लीजिए। एंटीबॉडी सफिशिएंट अगर आपके पेट एनिमल में बना होगा तो वो rabies ट्रांसमिट नहीं कर पाएगा, या अगर आप चेक नहीं करा पाते हैं फिर भी आप लग रहा है कि नहीं उसका बन गया होगा, ऐसे डाउट में ना रहें, बेटर है कि आप जो है वैक्सीन ले ही लें। नेक्स्ट पॉइंट है कि एंटी rabies जो वैक्सीन होता है इसको हमेशा जो है दो से आठ डिग्री टेम्परेचर पे इसको हम लोग रखते हैं। फ्रीजर में कभी नहीं डालना है और ऐसा भी नहीं है कि नॉर्मल टेम्परेचर पे रखना है या धूप में रखना है, दुकान में बाहर में बिक रहा है, ऐसे नहीं होता है। दो से आठ डिग्री का टेम्परेचर नॉर्मल जो फ्रिज का अदर चेम्बर है उसमें डालिए, फ्रीजर में नहीं डालिए, पहला। और दूसरा ये कि जब भी इसको जब हम देंगे तो इसको बाहर निकाल के थोड़ा रूम टेम्परेचर पे इसको आने दीजिए। एक और बात कि जो एंटी rabies वैक्सीन होता है ये काफ़ी सेफ माना जाता है और इतना सेफ है कि it can be used in the pregnant lady, infant, child, सब में ये यूज़ किया जा सकता है। ओल्ड एज पेशेंट, हर तरह के पेशेंट्स में ये यूज़ किया जा सकता है। एक और क्वेश्चन जो काफ़ी पूछा जाता है वो है कि डोज अगर आपने मिस कर दिया तो क्या किया जाए। डोज अगर आप मिस करते हैं तो एक, दो या तीन दिन ये सबसे बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, जितनी जल्दी आप जो शेड्यूल डोज है उसको आप ले लें। लेकिन अगर आपने डोज एक या दो मिस कर दिया या सपोज कि काफ़ी ज़्यादा गैप हो गया, बीस दिन पच्चीस दिन ऐसे गैप हो गया, तो इस कंडीशंस में जो है आपको फिर से नया शेड्यूल फिर से जीरो तीन सात चौदह अट्ठाईस वाला फिर से जो है शुरू करना पड़ेगा। एक और चीज़ बताई जाती है कि सपोज आपने पहला डोज जो है जीरो तीन सात चौदह जो भी है, आपने पहला डोज जो है अभाईरब का ले लिया, सेकेंड डोज आप रेबीपुर का, ऐसा नहीं बोला जाएगा, ऐसा नहीं करना है आपको। अगर आपने अभाईरब का लिया या रेबीपुर का, किसी एक का ही आपको हमेशा पांचों लेना है, इसको आप इंटरचेंज नहीं किया जाए तो ज़्यादा अच्छा है, ये रिकमेंड नहीं करते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जो गाइडलाइंस है। नेक्स्ट है कि आपने पूरा डोज ले लिया था और फिर से अगर आपको कुत्ता काटा तो इस कंडीशंस में जो है आपको मैंने दिया है, ये देखिए दो ही डोज लेना पड़ेगा आपको, जीरो और थ्री डेज।
नेक्स्ट है कि प्री एक्सपोजर डोज। सपोज कि आप जो है वेटनरी पर्सन हैं या ऐसे काम से जुड़े हुए हैं जिसमें जो है जानवर से रिलेटेड आपको देखभाल करना है या आपके घर में जो है पालतू कुत्ते हैं या बिल्ली हैं, तो इस कंडीशंस में आपका ऑब्वियस सा सवाल होगा कि हम पहले से ही कौन कैसे लें, किस डोज में लें। तो ये मैंने दिया है कि प्री एक्सपोजर प्रोफाइलैक्सिस में क्या होता है इसका डोज, ये मैंने दिया है। एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपको जानना चाहिए कि अगर जिस भी एनिमल ने आपको काटा और अगर आप उसको ऑब्जर्व कर सकते हैं, घर के आसपास का है या घर का एनिमल है, अगर आप ऑब्जर्व कर सकते हैं तो इस कंडीशंस में जो 5 डोज जो होता है उसको हम 3 कर देते हैं, 0 3 7 तक ही देते हैं। अगर हम देखते हैं कि 10 दिनों बाद एनिमल का बिहेवियर और हर चीज़ जो है कंप्लीटली ओके है या उसका डेथ नहीं हुआ है तो ये नॉर्मल है। अगर हम रेबीज का इंक्यूबेशन पीरियड बोले कि जब से जो है वायरस एंटर किया और तब से जो है साइन एंड सिम्टम्स जो प्रोड्यूस करेगा, जो इंक्यूबेशन पीरियड बोलते हैं वो बहुत वेरिएबल होता है। ये 6 दिन से लेके 6 साल तक हो सकता है, या अगर हम एवरेज बोले तो 1 महीने से लेके 6 महीने तक हो सकता है। इसीलिए हम बोलते हैं हर पेशेंट को कि अगर आपको ये rabid animal सस्पेक्ट लग रहा है या बाइट हुआ, एनिमल बाइट अगर कर दिया, जो हो सकता है कि रेबीज कर सकता है, तो अगर आपने इंजेक्शन नहीं लिया या वैक्सीन नहीं लिया 10 दिन में, 20 दिन में, आप लेट भी आते हैं 1 महीना बाद या 2 महीना बाद, फिर भी आप इंजेक्शन ले लीजिए। ये ना सोचिए कि नहीं अब तो समय बीत गया, क्योंकि आप देखिए इसका इंक्यूबेशन पीरियड जो है 6 दिन से लेके 6 साल, और अगर एवरेज की बात करें तो 1 महीने से लेके 6 महीने तक होता है। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much. जय हिंद।